हाय मेरे JKT and welcome to educaptain channel once again. तो भैया अब जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे Government Budget. Government Budget बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इससे आप मिनिमम यार कम से कम भी तो दो से तीन मिनिमम है, ये पाँच से छह भी जा सकते हैं, क्योंकि कई बारी जो है इकोनॉमिक्स में मैंने देखा था कई स्लॉट्स में लास्ट ईयर केस स्टडी आ गई थी भैया, पांच, पाँच क्वेश्चंस आ गए सीधा पच्चीस नंबर के, ठीक है। तो इसीलिए ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, येट बहुत इजी भी है। तो भैया स्कोरिंग चैप्टर है, तो अगर आप सोच रहे हो ना कि यार ये मैं इस चैप्टर के क्वेश्चन छोड़ दूँगा पेपर में, तो ये मेरे को पता है आपकी लिस्ट पे कतई नहीं होगा वो छोड़ने वाले चैप्टर्स में से, ठीक है। चलो आज स्टार्ट करते हैं, आपके सामने पता चलेगा आपको कि प्रीवियस ईयर्स जो है कितने आसान आए हैं। तो if the revenue deficit equals to thirty five crore, effective revenue deficit is fifteen crore, borrowings are twelve crore, what will be the value of fiscal deficit? अब बच्चे परेशान हो जाएँगे यार इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट तो हम कुछ पढ़ के नहीं आए। ओ भाई टेंशन ही नहीं लेनी, फिस्कल डेफिसिट पूछा है और हमें पता है fiscal deficit is equals to borrowing, fiscal deficit is equals to borrowing, तो वो कितनी है आपकी यहाँ पर बारह करोड़ है, तो फिस्कल डेफिसिट कितना होगा आपका बारह करोड़। क्यों इतनी टेंशन ले रही हो, क्यों इतना लोड ले रही हो, मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहा। मतलब कई बार समझा करो क्वेश्चंस को कि वो मांग क्या रहा है आपसे, ठीक है जी, एंड then अकॉर्डिंगली वर्क करा करो उस पर, ठीक है। चलो आ जाओ, तो ये उसने हमसे मांगा था और हमने उसको प्रेजेंट कर दिया था। Deficit in the budget indicates, deficit क्या होता है बजट में? डेफिसिट तब आता है जब आपका एक्सपेंडिचर ज्यादा हो रिसिप्ट से, that means receipt is less than expenditure. ये आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं। फिर आप बोल रहे हो कि सर ये चैप्टर छोड़ दें, क्यों छोड़ दें भाई, कैसे छोड़ दें जी? कुछ मतलब वो भी तो होना चाहिए, दीन मान भी तो होना चाहिए चैप्टर का छोड़ने वाला, एक, एक रिस्पेक्टेबल चैप्टर, एक मुश्किल चैप्टर होना चाहिए भाई, ठीक है जी। बजट बुरा मान जाएगा मुझे लग रहा है जितनी मैं उसकी वो कर रहा हूँ। आ जाओ, terms used in budget and meant for, match list one with list two. तो बजट में ये जो टर्म्स यूज होती है और उसके आगे आपका उसका मीनिंग दिया हुआ है। जैसे अगर मैं बात करूँ कैपिटल एक्स, देखो सबसे पहले डिस्टिंक्ट वाला देख लो, कोई डिस्टिंक्ट है ही नहीं। आ जाओ, कैपिटल एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या हो जाएगा आपका, construction of roads, highways, bridges. तो ए का हो गया टू, जो कि दो ऑप्शन में दे रखा, बी से हमारा क्लियर हो जाएगा। रेवेन्यू डेफिसिट कब होता है? रेवेन्यू डेफिसिट होता है when revenue receipts are less than revenue expenditure. B का थ्री, ए का टू, बी का three. Budget at a glance, जो है आपका general overview of budget and objective of government budget is economic growth, आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि आपको अगर कोई चीज, अब बजट एट अ ग्लांस मुझे नहीं पता क्या होता है, लेकिन मेरा जब क्लियर हो गया बाकियों से तो मैं इतनी टेंशन लोड क्यों लूं, ठीक है। अगले पे आ जाओ, public goods are always, public goods का नेचर क्या होता है हमें अच्छे से पता है यार। पब्लिक गुड्स का नेचर जो होता है वो non rivalrous and non excludable होता है, ठीक है। नॉन राइवलरस का मतलब क्या होता है, ये आपने बोर्ड के टाइम पे ही पढ़ा होगा। नॉन राइवलरस वो गुड्स होते हैं बेसिकली जिनमें कोई राइवलरी नहीं होती, मतलब अगर एक ज्यादा यूज करे तो दूसरे के लिए कम बचेगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है।
उसके अलावा नॉन एक्सक्लूडेबल कौन से होते हैं, ऐसा कि भैया पैसे देकर जो है उसकी मार्केट प्राइस बढ़ा देंगे, सो दैट जो है जिस बंदे का ओवर बजट हो गया वो वो नहीं खरीद पाए, ठीक है। तो पब्लिक गुड्स का कोई पैसा तो होता नहीं, पब्लिक पार्क्स, रोड्स, ब्रिजेस, ठीक है, तो वो नॉन एक्सक्लूडेबल भी है, नॉन राइवलरस भी है। अगले पे आ जाओ, government in its budget has announced the construction of seven textile parks under the scheme of mega investment textile parks, ठीक है। अब वो टेक्सटाइल पे फोकस कर रहा है यहाँ पर, मतलब वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री को ग्रो करना चाहता है। Which objective of government budget is most likely being reflected here, most likely बोला है उसने। देखो रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम पुअर और रिच के बीच में होता है, कहीं मेंशन नहीं करा उसने। ब्रिंगिंग इकोनॉमिक स्टेबिलिटी प्राइसेस से रिलेटेड होता है, वहां भी नहीं बोल रहा। Reducing fluctuations in general price level, बात एक ही होती है। तो ले देकर हमारा बचा बचा कौन सा, रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, क्योंकि देखो ना वो एक इंडस्ट्री पे फोकस कर रहा है, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज पे फोकस कर रहा है कि उसमें हमें इन्वेस्टमेंट बढ़ानी है, तो कुछ उन्होंने ऐसा प्रोग्राम निकाला है, ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखना। Which of the following deficit shows excess of government expenditure over receipt other than the burden of interest payment, जिसमें इंटरेस्ट पेमेंट को नहीं कंसिडर किया जाता तो वो होता है आपका प्राइमरी डेफिसिट, क्योंकि प्राइमरी डेफिसिट का अगर आपको फॉर्मूला पता होगा वो होता है आपका fiscal deficit minus interest, fiscal deficit minus interest. तो इसका मतलब ये क्या हो गया कि वो इंटरेस्ट पेमेंट को एक्सक्लूड कर रहे हैं यहां से, ठीक है, तो इसलिए ये हो गया आपका प्राइमरी डेफिसिट। अगला, match list one with list two, list one में ट्रांजैक्शन दिए, लिस्ट टू में उनके हेड दिए हो। आ जाओ, loans extended by Indian government to Sri Lankan government, पैसा बाहर जा रहा है, ठीक है, एक्सपेंडिचर, लेकिन एसेट क्रिएट हो रहा है, कल को इस पे इनकम जनरेट होगी, तो ये हो जाएगा आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर। क्या हो जाएगा, capital expenditure. Expenditure which either creates asset और डिक्रीजेज लायबिलिटीज, कैपिटल एसेट क्रिएट कर रहा है। Expenditure by government on Covid, ये हो जाएगा आपका रेवेन्यू, तो ए का थ्री बी का फोर, ए का थ्री बी का फोर मुझे एक ही दिख रहा है, हालांकि ए के थ्री से ही मुझे कंफर्म हो जाता। डिविडेंड रिसीव बाय गवर्नमेंट, ये होता है आपका रेवेन्यू रिसिप्ट। उसके बाद public provident fund held by, held by public, ये हो गया आपका सेकंड कैपिटल रिसिप्ट होता है ये, ठीक है। ये वैक्सीन जो है यहाँ पर आ जाएगा, कोविड वैक्सीन वर्ड, ठीक है। चलो अगला, अ, फिर से मैच द फॉलोइंग, आप देख सकते हो इकोनॉमिक्स में भैया मैच द फॉलोइंग तो बहुत तगड़े आने वाले हैं, मतलब बहुत आते हैं। आ जाओ, रेवेन्यू रिसिप्ट, अब वही आपके हेड दे रखी है, आइटम दे रखी है। रेवेन्यू रिसिप्ट में कौन सा जाएगा, रेवेन्यू रिसिप्ट जाएगा आपका, कॉर्पोरेशन टैक्स, ये आपका रेवेन्यू रिसिप्ट हो गया। ए का थ्री, ए का थ्री दो में है, बी से कंफर्म हो जाएगा। कैपिटल रिसिप्ट कौन सा होगा, पीएसयू डिसइन्वेस्टमेंट, तो ए का थ्री बी का टू, ए का थ्री बी का वन, सॉरी बी का वन, तो ये आपका आंसर हो गया। उसके बाद revenue expenditure, interest payment, C का फोर है और डी का टू है।
Match list one with list two, revenue budget, capital budget, financial year, public goods. देखो फाइनेंशियल ईयर कौन सा होता है हमारा, एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च, सी का वन, दो ऑप्शन में है, ठीक है जी। पब्लिक गुड्स कौन से होते हैं? Public goods are the goods that are collectively consumed. D का थ्री, सी का वन, डी का थ्री, दोनों में ही दे रखा है, बी से क्लियर हो जाएगा। कैपिटल बजट, कैपिटल बजट कौन सा होता है? कैपिटल बजट होता है आपका receipt and expenditure of government related to assets and liabilities, ठीक है। तो ये हो गया बी का फोर, ठीक है, और ए का टू, ए का टू होगा ऑब्वियसली, तो A part is your answer, A part is your answer, ठीक है। अगले पे आते हैं, payment of salaries to government staff is a revenue expenditure because, जो भी हम सैलरी पे करते हैं हमारे गवर्नमेंट स्टाफ को, ठीक है, payment of salaries to government staff is a revenue expenditure because, उसको हम उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में क्यों डालते हैं? क्योंकि it neither creates asset nor reduces liability, ठीक है। कैपिटल एक्सपेंडिचर का नेचर होता है कि it either creates asset और रिड्यूसेस लायबिलिटी, रेवेन्यू का ऑपोजिट होता है, it neither creates asset nor reduces liability, ठीक है। अगला, identify non debt creating receipt from the following. अगर हमें इसमें से नॉन डेट क्रिएटिंग रिसिप्ट चाहिए, नॉन डेट है, नॉन डेट क्रिएटिंग रिसिप्ट्स, ठीक है, उसने रेवेन्यू और कैपिटल नहीं बोला, नॉन डेट मतलब अपार्ट फ्रॉम बोरोइंग और कहां कहां से गवर्नमेंट का पैसा आता है। तो एक तो हो गया रिकवरी ऑफ लोन, ठीक है, बी तो है ही है क्योंकि रिकवरी ऑफ लोन में भी तो पैसा आ रहा है। External assistance receive from the rest of the world, ठीक है, एक मिनट इसको जो है एक मिनट के लिए अभी हम होल्ड पे रखते हैं, क्योंकि देखो दो टाइप की असिस्टेंस होती है, एक होता है जिसमें हमें वो पैसा कल को वापस देना होता है और एक होता है जिसमें हमें पैसा वापस नहीं देना होता है। तो अभी देखते हैं वो कौन सी बात कर रहा है। Money receive through national saving scheme, ये तो बोरोइंग हो गया, ठीक है, ये जो होता है हमारा अदर, uh, उसमें आपने कैपिटल रिसिप्ट में पढ़ा होगा, ठीक है जी। Proceeds from sale of PSUs, ये हो गया। Aid receive from rest of the world for construction of, for the construction of cyclone affected regions of the country, ठीक है। तो यहां पर बी और डी तो हो गया, अब बी एंड डी जो है वो आ रहे हैं आपके दो ऑप्शन में, एक आ रहा है इसमें, एक आ रहा है इसमें। अब बी सी तो नहीं है, ये तो हमें कंफर्म है, तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा बचा, बी डी ई ओनली। कौन सा बचा, बी डी ई ओनली। इसका मतलब है एक्सटर्नल असिस्टेंस वाला नहीं आएगा, ये वाला आएगा एड रिसीव, क्योंकि ये वाला पैसा हमें वापस नहीं देना होता, उन्होंने हेल्प करी है, ये असिस्टेंस है, असिस्टेंस में ये वाला पैसा वापस करना होता, लाइबिलिटी बनी है और उसने नॉन डेट क्रिएटिंग रिसिप्ट मांगे थे हमसे। समझ रहे हो बात कि नहीं समझ रहे हो? तो कितना टेक्निकल क्वेश्चन था, ठीक है। ऐसे ये देखो, ये सारी पीडीएफ आपको कहां पर मिलने वाली है, क्योंकि ये अच्छे क्वेश्चन है, आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, तो ये आपको मिलेगी आ, आपका जो Accounts and Eco Ki Mehfil नाम का जो TELEGRAM चैनल है, ये उस पे मिलेगी आपको। किस पे मिलेगी ये? उस पे मिलेगी। तो मेक श्योर इसको जो है जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, ज्वाइन कर लो चैनल को। साथ में मैं वहां पर क्विजेस भी करवा रहा हूँ, ठीक है जी। तो जिसके क्वेश्चंस के आप आंसर करोगे तो आपका कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगा, आपको नए टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। आपस में वहां पर जो है बच्चों से बात करोगे, उनका प्रिपरेशन लेवल जानोगे, सो that और मोटिवेशन मिले एक्सेट्रा।
Money receive through sale of shares in public sector undertaking known as PSU disinvestment. ये एक्चुअली में करता क्या है? ये एक्चुअली में गवर्नमेंट का टोटल एसेट रिड्यूस करता है। जब वो पब्लिक सेक्टर कंपनी के या पब्लिक सेक्टर अंडर अंडरटेकिंग के एंटरप्राइज के अपने शेयर सेल कर देती है, जिसको हम डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं, तो एक्चुअली में वो गवर्नमेंट के टोटल एसेट कम हो रहे हैं, क्योंकि वो इनकम जनरेट करके देता रहा गवर्नमेंट को, ठीक है। Which uh, dash which means an excess of revenue expenditure compared to revenue receipt of the government. तो रेवेन्यू डेफिसिट में जो है excess of revenue expenditure over revenue receipt देखा जाता है, ठीक है। ये आपके देख रहे हो यार, बहुत मतलब क्या बोलूं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये। मैं इनको टफ में डालूँगा ही नहीं, मैं तो इजी कैटेगरी में ना डालूं भाई इनको। अगला, प्राइमरी डेफिसिट कब होता है? प्राइमरी डेफिसिट का आंसर बेसिकली तभी आएगा, फॉर्मूला होता है फिस्कल माइनस इंटरेस्ट, तो अगर ये बराबर हुए तो प्राइमरी डेफिसिट जीरो होगा। दैट मींस प्राइमरी डेफिसिट का कुछ आंसर तभी आएगा जब fiscal deficit is more than interest, fiscal deficit is more than interest, ठीक है। अगला question, what needs to be subtracted from gross fiscal deficit to get gross primary deficit? Simple सी बात है, net interest liability, net interest liability. Primary deficit निकालने के लिए फिस्कल में से इंटरेस्ट ही तो माइनस करते हैं। अब सर ग्रॉस क्या होता है, ये क्या होता है, इतने झंझट में जाना ही नहीं है भाई आपको। One kind of deficit in annual budget will have to be financed through borrowings. It indicates total borrowing requirement of government from all sources. It is known as fiscal deficit. देखो पहली बात तो और कोई डेफिसिट आपने पढ़ा ही नहीं है। <laughs> बताओ ऑप्शंस उसने ऐसे दे दिया, अगर किसी बच्चे को क्वेश्चन नहीं भी समझ आए वो सिर्फ ऑप्शन ऑप्शन से क्वेश्चन भी ना पढ़ते ना फिर भी आप आंसर करते, क्योंकि हो टाइप की पता नहीं चीजें ही नहीं पढ़ी हैं आपने कुछ, वो होता ही नहीं है कुछ। बताओ ये तो आपकी इतनी हेल्प कर रहा है एनटीए, फिर भी कहते हो जी एनटीए वाले जो है क्या ये ले रहे हैं वो ले रहे हैं एक्सेट्रा। आ जाओ, receipts of government that are non redeemable and can not be reclaimed from government under which type of revenues of the government. तो ऐसे रिसिप्ट्स ऑफ गवर्नमेंट जो कि नॉन रिडीमेबल है, मतलब गवर्नमेंट को वापस नहीं करने हैं, and can not be reclaimed from government, तो ये आंसर आ जाएगा आपका रेवेन्यू रिसिप्ट। कौन सा आ जाएगा? रेवेन्यू रिसिप्ट, ठीक है। अब ये रेवेन्यू रिसिप्ट क्यों हुआ? क्योंकि रेवेन्यू रिसिप्ट्स आर नॉन, उसमें कोई लाइबिलिटी क्रिएट नहीं होती ना। कैपिटल रिसिप्ट्स की अगर हम बात करें उसमें लाइबिलिटी क्रिएट होती है, ठीक है जी। अब टैक्स रेवेन्यू में भी आपको पता है यहाँ पर कि रेवेन्यू रिसिप्ट में टैक्स और नॉन टैक्स दोनों आ जाते हैं और वो दोनों नॉन रिडीमेबल होते हैं, कोई पैसा हमें वापसी नहीं करना उनका, ठीक है। Revenue receipts in the government budget include, revenue receipts में क्या क्या आ जाता है गवर्नमेंट बजट के, आ जाओ देखते हैं भाई। गवर्नमेंट बोरोइंग्स नहीं आती है, टैक्स रेवेन्यू आता है, यस, बी दे रखा है, ए, ए हटा दो यहाँ से, जिस जिसमें ए है वो ऑप्शन ही हटा दो, हमारे पास दो बचे, अब इसमें बी है नहीं, इसमें है, लो आंसर इतना इजी निकल रहा है आंसर, आगे देखना भी नहीं पड़ रहा मेरे को, ठीक है। ये दोनों ही है आपके, बट मैंने देखो क्लियर कर रहा है, इसको बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेट करते जाओ भाई ऑप्शंस। अगले पे आ जाओ, Which one is not the objective of government budget? इसमें से कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है Government Budget का? Increase in regional disparities, not बोला है, हम डिक्रीज इन रीजनल डिस्पैरिटी पढ़ते हैं, इंक्रीज नहीं। गवर्नमेंट बढ़ाएगी थोड़ी ना रीजनल डिस्पैरिटी, कम करेगी जो डिफरेंसेस है रीजन्स में। Escheat is an example of, escheat किसका एग्जांपल होता है आपका? रेवेन्यू रिसिप्ट का। एस्चीट्स होता है ना कि जब कोई बंदा, अ, जो है इंटेस्टेट मर जाता है, इंटेस्टेट मतलब विदाउट विल, गलत मत समझना, ठीक है, तो, अ, उसकी जो प्रॉपर्टी होती है उसका अगर कोई लीगल हेयर भी नहीं है तो उसकी प्रॉपर्टी पे कोई क्लेम करने वाला भी नहीं है, तो फिर गवर्नमेंट उसकी प्रॉपर्टी जो है वो ले लेती है, ठीक है। उसके बाद ये आपका क्वेश्चन है, अब देखो प्रैक्टिकल भी आएगा। प्राइमरी डेफिसिट आपको निकालना है, आपको बोरोइंग दे रखा है, बोरोइंग मतलब फिस्कल डेफिसिट, और प्राइमरी डेफिसिट का formula fiscal deficit minus interest. अगर ये बारह पाँच सौ है और इंटरेस्ट पाँच हजार है तो ये आ गया आपका सात हजार पाँच सौ। बस सिंपल, इतना पूरा देखना भी नहीं है, इतना झंझट मत करना, ठीक है। अगले पे आ जाओ, match the following. Fiscal deficit, fiscal deficit का मतलब होता है बोरोइंग, ए का फोर, दो ऑप्शन में है, बी से क्लियर हो जाएगा। रेवेन्यू पेमेंट्स मतलब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये हो गया एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट, जिनको हम नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर भी बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट को। तो बी का थ्री, ए का फोर, बी का थ्री, एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। अगला, dash is a revenue receipt of the government. इसमें से कौन सा रेवेन्यू रिसिप्ट है? Profit of LIC, amount borrowed नहीं, रिकवरी ऑफ लोन नहीं, सेल ऑफ फोर्टी परसेंट नहीं। रेवेन्यू रिसिप्ट जो कि नाइदर डिक्रीजेस एसेट और increases liability, non increases liability. Which of the following are sources of revenue expenditure by the government? इसमें से कौन से जो है सोर्सेज हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बाय द गवर्नमेंट? तो इसका आंसर हो जाएगा सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कहां कहां पैसा लग सकता है। रीपेमेंट ऑफ लोन तो कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गया, ए वाले ऑप्शन हटा दो जिस जिसमें ए आ रहा है, ठीक है। एक्सपेंडिचर ऑन डिफेंस सर्विसेज, हाँ ये है। अब देखो इसमें बी और सी दोनों में ही है, तो बी सी तो देखने भी नहीं है। डी और ई में से कंफर्म करो। लेंडिंग टू कमर्शियल बैंक्स नहीं, इंटरेस्ट पेमेंट यस, तो आंसर हो गया B C D only, answer हो गया बी सी डी ओनली, ठीक है। अगले पे आ जाओ, which deficit includes only such transaction that affect current income and expenditure of the government. तो ऐसे कौन से डेफिसिट हैं which includes only such transaction that affect current income and expenditure of the government. Current income and expenditure जो है रेवेन्यू डेफिसिट के बारे में बताता है। फिस्कल डेफिसिट जो है वो फ्यूचर एसेट और लायबिलिटीज के बारे में बताता है, ये करंट, uh, uh, इनकम्स एंड एक्सपेंडिचर के बारे में बताता है। Revenue deficit will be calculated through, revenue deficit कैसे निकलता है? Revenue expenditure minus revenue receipts. तो that's all for this video. I hope आपको वैल्यूएबल लगी हो वीडियो, आपको एक आइडिया लगा हो कि हाँ भाई Government Budget ऐसा आ रहा है, इतना लोड नहीं लेना, इतनी टेंशन नहीं लेनी, ठीक है जी। तो आई होप आपको क्लियर है सब कुछ। जल्दी से TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लो और मुझे वहां पर आके बताओ सर कितने आंसर आज की वीडियो मेरे ठीक थे, कितने गलत थे, एक्सेट्रा, ठीक है। और या तो कमेंट में लिख दो। चलो तो हम आपको मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and have fun.